है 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 यह जैसे कि अमारे चैप्टर चल ला था हमाई और मैंने आपको इसमें कराया था introduction of amine and nomenclature, okay now we are going to start pre-pression of amines okay so in pre-pression of amine my first study is reduction of nitro compound, clear my first study is reduction of nitro compound reduction of nitro compound clear just a few nitro compound like nitro methane CS3 NO2 nitro methane clear now I am hydrogen hydrogen clear hydrogen add the round in the presence of catalyst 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 nickel platinum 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 this catalyst presence of hydrogen add the round and nickel and nickel platinum and platinum and and यह chemical reaction इंगी प्रिजन्स ओ एथेनोल की प्रिजन्स ओ अब यहां पर 2 हाइडल ना रहेंगी, मैं 3 रहा हूं है, 2 हाइडल ना रहेंगी, CS3, NH2 नको oxygen दोलकर 2 हाइडल ना रहेंगी, अब 2 oxygen 4 हाइडल के साथ, plus 2S2 नको 4 हाइडल लिये, 6 हाइडल हैं, 3 रहेंगी, 6 हाइडल हैं, यह मैंने नाइट्रो मीथेन लिया, आप लोग, नाइट्रो बैंजीन भी ले सकते हो, जैसे की, मैंने लिए ले लिया अनो, नाइट्रो बैंजीन, नाइट्रो बैंजीन, इस कंपार्वर नाम क्या नाइट्रो Nitromethane, Nitromethane, अब में Nitromethane, अब में Nitromethane, फिर सेम इसी तरह से, 3S2, इंदी प्रजैंस अफ निकल, निकल, प्रेटिनाम, और प्रेडियम, ओके, और एथेनो, बेखो, यहां पर हमारी अनिलिक बन जाएगी, Oxide निकल का 2H2 एलरेंगी, NH2, प्रस्ट 2S2, आइएएएएएएएगे, इसी प्रेडियम इसी निकल, इसी कंपाउटल सेच्चिक के बनने प्रेडियम, एकारन है, Nitromethane, अमारीग, और देखो, यहां पर हमारी है, भी add कर सकता हूँ यदि मैं कुछ metals को acid की presence में लो जैसे कि मैंने इस दुबारा से nitrobenzen लिया नाइट्रो बेंजीम मैं हाइडनेड कर रहा हूँ इन्दी प्रिजेंस ओब मैटल जै तिन प्रस सेल के साथ ठीक है या एफ ही आयरेंड मैटल में ले रहा हूँ S-E-L के साथ यहां से आपसे निकल जाएगी और hyaline आपकी आजेंगी यह बन जाएगा आपका एनिदीन मैंटल तो इस आर फ्री प्रिशन आप यानि की amine by reduction of nitro compound तो जल्दी से chemical reactions को नौट कीजेगा अब इसके बाद my second method is by reduction of nitriles by reduction of nitriles second part by reduction of nitriles third part by reduction of nitriles second by reduction by reduction of nitriles third part by reduction of nitriles में जल्हेने आर सी प्री परगों आपका सी कांट करते हैं तो नाइट्राइल होता है जर सी आ का सी कांट नहीं करते हैं तो साइन आइज होता है अब मैं इसका reduction कर रहा हूं बाई reduction of nitriles मैं आपर hydrogen gas add करूंगा in the presence of catalyst ठीक है in the presence of catalyst ठीक है in the presence of catalyst देखो मैं hydrogen add कर रहा हूं in the presence of catalyst catalyst जर निकल है प्लेटी नम है प्लेटी नम है प्लेट यां कुस्वी ले लो ठीक है और reducing agent यह लिए लिए अलुमिनियम हायद्राइल कीक है लिए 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 अल्वनियम हायद्राइल या ले लो sodium amalgam Na H sodium mercury amalgam लेगे यह भी इन दी presence of ethanol in the presence of ethanol यह लो हाँ C2H5 OH देखो क्या होनेगा आर महीं दो ब्रेग होंगे दो हाँ इस साइड दो हाँ इस साइड तो यह तू ले लो आर 3H2 NH2 यह बंगी आपकी Amine ठीक है आप यहां पर आपकी कुछी value ले सकती हो तो वह तो जैनरल सी बात है जैसे मैं बात करूं CS3 C3P1N plus 2H2 सेम इसी कंदिशन में ठीक है निकल देलो प्रेटिन देलो और प्रेटियम देलो कुछ भी एक कैटलिस्ट देलो Reducing agent के साथ Ethium Aluminium Hydride या Sodium Mercury Amalgam Clear? Hindi presence of ethanol C2S5OH ठीक है दोगन ग्रेट होंगे और ये मेरा Ethenalmine बढ़ जाएगा CS3, CS2, NH2 राइट जल्दी सेम कैटल एक्टल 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 को नोट करें हाँ अब इसके बाद By Reduction of Amides ठीक है? By Reduction of Amides देखेगा Third Reaction Third Method By Reduction of Amides By Reduction of Amides By Reduction of Amides ठीक है? Amides उदेगा R-C-Double-Bone को NH2 दो जिन्हें स्कियों NH2 रूप होता ही अमाइड होते हैं अब मैंने इसमें Reduction of Amides की Reaction मैं Reducing Agent Lithium Aluminium Hydride लेकि लेकि Lithium Aluminium Hydride को में यूज गभबा इस प्रजाचों इथर फिर उसके बाद Second Method में Water Second Part देखो Lithium Aluminium Hydride लेकिन इसा में यूज गभबा इथर के साथ ठीक है उसके बाद Water H2O देखो ये ठीक है नहीं लेकिन इसमें Lithium Aluminium Hydride की इस Compound reaction Lithium Aluminium Hydride के साथ इन जी प्रजेंस ओभ इंखरकरा हुआ उसके बाद जो Compound नहींगा उसकी Reaction Water के साथ करामाई पर मेरे यहाँ अमाइन बन जाएगा और ओक से निकल जाएगी, ठीक है, यहां से ओक से निकल जाएगी, दो हाइडल ना रहेंगी, C-S2-Bond N-S2, ठीक है, यहां पर आप आती वाज़े कुछ भी दे सकते हो, जेदे में चलों मेथाइल देता हूँ आपकी वैल्यू, C-Dow-Bond-O, N-S2, ठीक है, तो सब्सक्राइब लिथियम, अलुमिनियम, आइड्राइब, और से में इथा की प्रिजन्स में जोच भुना है, उसके बाद, वोटर, एश्टो, वोक्स निकल जाएगी, हाइडन जाएगी, एथिरावाइड बन जाएगी, C-S3, C-S3, C-S2, N-S2, क्या बनाए है हमारा, एथे ना मनेगी, ज जल्दी से नौD करें, इसके बाद, हमारा झोटर मैता जंद है, तो अबी इसके बाद मेरा नाश्त मेताइड है, बाइं अमोनोलाइसस आफ एल्काईल है, नमबर सो, Ammonolysis of Alkyl Helide Ammonolysis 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 of Alkyl Helide ठीक है तो जल्दी से आप लोग है नगाले है Ammonolysis of Alkyl Helide क्लियर तो देखको जैसे में यहां पर कोई भी एक्चली आमोनिया की रियेक्शन Alkyl Helide के साथ मैं कर रहा हूँ Rx जो यह दोन लग्टों चले आएंगे इस पर हेलो देखको R पर कोई रिप्चार्ज जब R पर कोई रिप्चार्ज होगा ना तो यह R इस लॉन पर रोग्टों के साथ दोन बनाएगा ठीक है तो क्रडिशन क्या हो जाएगी R NH3 और देखको यह जो दो में अप्टों है यह N यह तो N पर कोई रिप्चार्ज लेकिन यह दोन रप्टों हेलोजन पर रिप्चार्ज अब इन्दी प्रजैंस वह पूँ पूँप ने इस थी आमोनिया की प्रजैंस है जो यह दिया रिवर्सबल है जोगों यहां से H-AX निकल जाएगा, यह हमारी प्राइमरी आवाइन, R-N-S-T, यहां पर यह बन जाएगा, clear? गर्षिट, R-N-S-T, R-N-S-T, ठीक है, R, एगालने, एगालने, निकल जाएगा, R-N-S-T, यह प्राइमरी आवाइन, अमें इस primary Amine के reaction R NH गी reaction आप लोग दुबार से L का एल हेलाइट के साथ कटीच एगा एक H- एक H describe श्मानèces का At attends बाहर हो जाएगा और R दॉल हो अंविग हो जाएगा R N , यह वाणलों यहां पर आगा 1 X मिठल के आएगा ना यह दो दूनों हायड हो जाना इसमें हाय श्राइस एच और यह पर यह एक रिश्रेट निकल गया खीके और यह आल नहीं पर है एक हायड नरी यहां पर है यह आपकी Second की युए आपटा है नहीं हाम है फिर दुबाला से मैं इसकी रियक्शन एलकाईल हेलाईट के साथ कराएं तो HX माइमस का HX बाल होगा R इन पर देगा तो N, R, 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 ठीक है? रिटीस पर ये लोंके रोपल अप्टोन हो रहे हैं अब जैसे कि मैंने इसकी रियक्शन ये टर्सी हमाई में इसकी रियक्शन दुआ रसे में है, एलकाईल हेलाईले साथ कराएं, तो ये R इस N से आकर बोन बना देगा, N पर पॉरिडिक चार्ज, चारों को चारों एलकाईल रूप को भई ये इहां पर आदेगा, इस रस में दो R, 4 N, ये चारों एलकाईल रूप किसके साथ करेक्ट है एलकाईल रूकाई रूकाईल रूकाईल, भई ये दो अन्हों के रूंकर दी साथ को न्ही बना लेते हैं undershakin, थो आलप फॉरिडिक चार्ज, चीक और पार फॉरिडिक चार्ज, पॉर ये हालायड है,एप कोराटिय्न आली आंमोनियम दीर, चीक कार्यररी क्वार्टिनरी अमोनियम सोल्ट कीक है क्वार्टिनरी अमोनियम सोल्ट तो जल्दी से आप लोग इस केमिकल रेक्षिन को नौट करें और दो अबड़ा जो यह आर एक्स है रियाक्टिविटी ओप एल्पाई लेंगा है उगोटार आउड्वियक्टिविटी ओडर ओफ रेक्टिविटी ओफ एल्काईल हलाई रहर देखो सबसें फास्ट आउड्टिविटी और गौमाइट इस से पौर आउड़्िवे रहर यह प्नाइडे सार्बीक है वही आइए आइडिन का साए सबसे में इस से पर आउड़्िड पड़ाद होता है। क्लोरीन के साथ सबसर स्लो रियाट क्यों होती है कि इन कीनों में क्लोरीन का साइज सबसे छोटा होता है। जल्दी से नौट करेंगा एक एक्षिन को। जल्दी नौट कीजिएगा। अब इसके बाद माय रियक्षिन इस GABRIEL THe utterlymide synthesis। ठीके? गरियल थालिमाइट नबर 5 गरियल थालिमाइट नबर 5 गरियल ठीके? अब गरियल थालिमाइट ठीके? घरियल थालिमाइट नब देखना, गरियल थालिमाइट सिंथेसिस में G-A-B-R-I जीअबू गरियल G-A-B-R-I-A ठीक है G-A-B-R-I-A-L A नहीं को चुप की होगा G-A-B-R-I-A Gabriel Thalamide Synthesis लो Gabriel Thalamide Synthesis में हाँ Thalamide की रियक्शन सबसे पहले जब वो Thalamide लेते हैं आपको वी Thalamide क्या होता है देखो Banyan C-Dalbon O C-Dalbon O and H यह Thalamide ठीक है इस Thalamide की रियक्शन में सबसे पहले K-O-H K-O-H के साथ परूँआ लेकिन जो यह K-O-H है यह भी अल्पोलिक होना चाहिए ठीक है की-O-H के साथ और यह अल्पोलिक ठीक है अल्पोलिक पे रेक्श यह लोग राट वने दो चाहिए अल्पोलिक पे रेक्श मच्चो-H यहां से O-H यहां से माइनस-H के यहां पर आजाएगा स्वी डाट वन ओ स्वी डाट वन ओ यहां पर आगया हमारा एंग अल्पोलिक ठीक है यह potassium salt potassium thalemide रेक्शन potassium thalemide रेक्शन ठीक है potassium thalemide अई potassium thalemide reaction ठीक है potassium thalemide reaction और alkyl halide के साथ परेक्शन देखो इसके साथ alkyl halide के साथ यह के एस बहार देड़ा नहापर आर देड़ा रे बनेगा C.1O and R ठीक है रेक्वेड गोड़ प्लस अब देखो इसके साथ परेक्शन N-Alkyl thalemide इसके नामे N-Alkyl thalemide इसके रेक्शन अब मैं N-A-O-H के साथ परा नहाँ N-A-O-H के साथ दो N-A-O-H नुमा दो N-A-O-H देखो यह यहां से ब्रेक होगा यह यहां से ब्रेक होगा यह तू ले रहाँ है तो O-N-A एक तो अजाएगा इस कार्ण के साथ और एक अजाएगा इस वाले कार्ण के साथ यह तो हो हाइड़न रहेंगे इसके साथ ठीक है यह लोग आप ऐसे समझ सकते हो ठीक है और O-N-A इस पार्ण अटम के साथ प्लस C-डाब बॉंड को O-N-A C-डाब बॉंड को O-N-A ओके तो जल्दी से आप इस कैमिटल यह से नोट करें और देखना इस मेथड से आप चो इसके एक सेंटेंस भी जिएगा बाइ इस मेथड इस मेथड Only primary amine is prepared Only primary amine is prepared Not secondary and tertiary Secondary और tertiary amine prepared नहीं होती है Only primary amine is prepared Not crazy लिए Wenya अब सिस्केमिकल एक्शन को हाँ अब इसके बार लास्ट मैठवर्ड़ और वशता है हअब हाँ मेनन प्रोमय डिडिस्म अबच्छन बहुत बहुत अच्छी यह भी बहुत अच्छी रेक्शन हाँ यह बहुत अच्छी रिदिस्म अच्छन है degradation reaction, हाँ, of menon bromide degradation reaction, देखिये गा, of menon bromide, of menon bromide degradation reaction, of menon bromide degradation reaction, देखिये न, half menon bromide degradation reaction में, हम लेते हैं, amyl, जैसे, Rc dalgondro, NH2, इसकी reaction कराते हैं, bromine के साथ, plus NH2, भी साथ में लेते हैं, देखिये रहा, तो यहाँ पर होता क्या है, देखिये यह निकल जाता है, R, NH2 बचेगा, R, NH2, plus, देखो, N, N यह CO के साथ, N, A2, CO3, N, A2, CO3, अब, N, ABR के साथ, plus 2NA, BR, देखो, बिटा, 2NA यहाँ पर, यह तो तो यहाँ पर, 4 लो, ठीक है, अब देखो, 4 Hydrogen, भई, 4 Hydrogen, 4 Oxygen से, 2 Oxygen आवी, CO के साथ, दो CO3 बना, तो 2 Oxygen बची, प्रसका, 2S2O, दो यह बन जया, मेरा प्राइबरी, आमाई, यहाँ पर आप, आथी बैली कुछ भी यह सकते हो, जैसे चलो, मैं यह लेज़ता हूँ, यह लेज़ता हूँ, आथी बैली, अब के, NH2, प्लस BR2, प्लस 4NA, ओग, ठीक है, तो क्या बनेगा, मीथे रामाई, CS3, NH2, प्लस, तो सेम इसी की तरह है, NA2CO3, प्लस 2NADR, प्लस 2S2, दो परी, ओके, जल्दी से आप, इस reaction को नॉट करें, तो यहाँ पर यह, प्री प्रेशन ऑप आमाईन हमारा, क्लियर हुआ, ठीक है, अब मैं यहाँ पर कराऊँगा, फिजीकल प्रोपरटीज ऑफ आमाईन, जल्दी से करें, हाँ, फिजीकल प्रोपरटीज ऑफ आमाईन, विच नॉट हो गया ना, इसके बार, आप लोग भडिन का लेंगे, सिजीकल प्रोपरटीज ऑफ आमाईन, ठीक है, सिजीकल प्रोपरटीज ऑफ आमाईन, हाँ, है रिन का लिए, सिजीकल प्रोपरटीज, of amine ठीक है silical properties of amines number one heading आज़ेंगे solubility okay heading आज़ेंगे solubility लिखेगा lower aliphatic amine lower aliphatic amine जो छोडी amine होती है इधिर amine, इधिर amine, इधिर amine, बोपे amine इस तरह से lower aliphatic amine can form hydrogen bond with water molecule can form hydrogen bond with water molecules so these are solubile so these are solubile okay solubility of amine decrease solubility of amines decrease solubility of amines decrease with increase in molar mass with increase in molar mass ठीक है with increase in molar mass due to increase in hydrophobic part due to increase in hydrophobic part ठीक है जितना इसमे अमाइन के hydrophobic part बढ़ता जाएगा जैसे CS3, CS2, CS2 डवर मेट आईए hydrophobic part होगा ये वाला और NS2 ये जैसे इसमे नम्मरों carbon atom बढ़ते जाएंगे ऐसे solubility decrease होती जाती है ठीक है हाँ रिस्टो ब्लाग लिखेंगे higher amines containing six or more carbon atoms बड़ी amines जिनमे six या six से जादे carbon atom होता है higher amines containing six or more carbon atoms are in solubile in water okay are in solubile in water इसके बार आप लो head and डालोगे यहाँ पर boiling point physical properties में my last cutting is boiling point देखेगा boiling point boiling point देखेगा boiling point actually सबसे जादे boiling point जो होता होता primary amines का उससे थोड़ा कम होता है secondary amines का terci amines का सबस्के कम होता है क्योंकि terci amines में intermolecular hydrogen bond नहीं होते हैं ठीक है तो लिखेंगे हाँ देखेगा amines are polar amines are polar and hence form intermolecular hydrogen bond amines are polar and form intermolecular hydrogen bond so they have higher boiling point so they have higher boiling point तो इस्टो ब्लाग लिखेंगे हाँ लिखेगा the intermolecular association जो intermolecular hydrogen bond बनते हैं उसके बारे बोलना हूँ the intermolecular association depend upon the extent of hydrogen bonding depend upon the hydrogen bonding फिरिश्टो primary amines have two secondary amines have one okay primary amines have two secondary amines have one while tertiary amines have no hydrogen bond while tertiary amines have no hydrogen bond no hydrogen bonded to nitrogen actually primary amines में two hydrogen bonds बनते हैं क्योंकि nitrogen के पास two hydrogen होते हैं secondary amines में एक hydrogen bond बनता है क्योंकि nitrogen के पास एक hydrogen होता है तरसी amines में nitrogen के पास कोई hydrogen नहीं होते हैं इसने वहाँ पर intermolecular hydrogen bond नहीं बनते हैं ओके फिरिश्टो बलागे the order of boiling point इस the order of boiling point इस primary amine का सबसे ज़्याद है उसके बाद secondary amine और सबसे कम tertiary amine amine यहाँ पर amine चिक्सो कर ले न amine right clear भई यह थी बात की जएड वही कैसे बनाती है hydrogen bond तो आप लोग देख सकते हो इस प्रेस है खीके कैसे लेटो are and at at the way okay so are and at at मेरे यहाँ पर फिदिकल प्रोपटी स्टार्ट होगा वह होगा कैमिकल रियक्शन बड़ी है अच्छा चैप्टर में कैमिकल रियक्शन बड़ी है अच्छा चैप्टर है आप लोग टाइम से अपने नोट्स पूरे करते रहिएगा ठीक है और एक बार रिवाइज भी करते रहें ध्यान से समझ कर नोट्स बड़ाएं ठीक है और एक बार उसके बार रिवाइज करें तो आपको यह नोट्स साथ यादते जाएगगे बढ़ना फिर बाद हैं बहुत सारी नोट्स हो जाएंगे वह हमसे त्यार नहीं हो पाएंगे ओके ओके क्लास बड़ना टीक है अवह हमसे बार भी करते दो आपको यह नोट किस्वाइज कर दो आपके क्लास